नमस्कार दोस्तों, मैं दीपिका हूं और मैं आपका स्वागत करती हूं आपके अपने YouTube channel being mummy में। माँ बनना हर महिला की अभिलाषा होती है, पर आजकल की लाइफस्टाइल ऐसी है, तनावपूर्ण ज़िंदगी होती है, जिस वजह से कि औरतों का जो बांझपन होता है वो बढ़ता जा रहा है। पर एक कहावत है ना, जहाँ चाह वही राह। अगर समस्या है तो उसका समाधान भी है। जहाँ महिलाओं का बांझपन जो है वो बढ़ता जा रहा है, वहीं पर साइंस ने इतनी तरक्की कर ली है, इतने कृत्रिम उपाय उन्होंने जो है हमारी दुनिया को दे दिया है, जिससे कि माँ बनना जो है औरतों के लिए आसान हो गया है। उन्हीं उपायों में से एक उपाय है आईवीएफ। आईवीएफ का फुल फॉर्म है in vitro fertilisation. इसे टेस्ट ट्यूब बेबी भी कहा जाता है। अगर आप भी जो है वो माँ बाप के सुख से वंचित हैं और आप माँ बाप बनना चाहते हो तो आप भी जो है आईवीएफ करा सकती हैं। ये बिल्कुल सेफ़ है। अगर कोई जो है नेचुरल तरीके से पेरेंट्स नहीं बन पा रहे हैं तो डॉक्टर उनको सलाह देते हैं कि आप टेस्ट ट्यूब बेबी के लिए ट्राई कीजिए, यानी कि आप आईवीएफ के लिए ट्राई कीजिए। तो आज हम अपने इस वीडियो में इसी बारे में डिटेल में जानने जानने वाले हैं। और अगर आपके लिए ये Information इन्फॉर्मेटिव हो तो प्लीज़ इसे लाइक कर दीजिएगा, अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ इसे ज़रूर शेयर कीजिएगा। और being mummy चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ ही जो बेल आइकॉन है उसे भी ऑन कर दीजिएगा। जब माता पिता लाखों बार प्राकृतिक रूप से ट्राई करने के बाद भी जो है माँ बाप के सुख से वंचित रह जाते हैं तो डॉक्टर बोलते हैं कि आप आईवीएफ करवा लीजिए, क्योंकि आईवीएफ जो है वो बिल्कुल पूरी तरीके से जो है वो सुरक्षित होता है। और इसमें ऐसा होता है कि अगर आप एक बार पेरेंट्स नहीं बन पाए ना तो दोबारा भी आप ट्राई कर सकते हो आईवीएफ के लिए, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। और तब तक आप कर सकते हो जब तक कि आप माँ बाप ना बन जाओ। या फिर अगर किसी महिला के फैलोपियन ट्यूब में कोई प्रॉब्लम है तो इस टाइम पर भी जो है डॉक्टर उनको सलाह देते हैं कि आप आईवीएफ करवा लीजिए। आईवीएफ का प्रोसेस क्या है इसके बारे में जानने में बहुत ज़्यादा उत्साह होता है, लोगों को जानना होता है और इसके बारे में जानकारी होना भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि बेसिकली आईवीएफ में होता क्या है। इस प्रक्रिया में जो महिला होती हैं उनके अंडाशय में से जो अंडाणु है उन्हें निकाल करके टेस्ट ट्यूब में रखा जाता है और उसका मेल जो है स्पर्म के साथ कराया जाता है। और जब अंडा जो है वो फर्टिलाइज हो जाता है तो उसे वापस से महिला के गर्भ के अंदर रख दिया जाता है, जिससे कि महिला जो है बहुत ही आसानी से गर्भ धारण कर लेती हैं। और इस प्रक्रिया में जो है महिलाओं को हार्मोनल इंजेक्शन और दवाइयाँ भी दी जाती हैं, जिससे कि गर्भ धारण आसानी से हो जाए। और ये जो प्रक्रिया है तब तक कर सकते हैं आप जब तक कि प्रेग्नेंट ना हो जाए। और ये प्रक्रिया जो है अधिकतर जो ज़्यादा उम्र की औरतें होती हैं वो करती हैं, because उनके लिए गर्भ धारण करना जो है वो थोड़ा मुश्किल हो जाता है। आजकल जहां साइंस ने इतनी तरक्की कर ली है, वहीं पर प्रॉब्लम्स ने भी अपनी बहुत ज़्यादा तरक्की कर ली है। उन्हीं में से एक प्रॉब्लम है औरतों का बांझपन। देखिए, प्रदूषण के वजह से, बढ़ते उम्र के वजह से, तनाव के वजह से जो है औरतें जो है वो गर्भ धारण नहीं कर पाती हैं, जिस वजह से कि डॉक्टर्स उन्हें बोलते हैं कि आप आईवीएफ करवा लीजिए। और ये बिल्कुल सुरक्षित तरीका है गर्भ धारण करने के लिए। इसीलिए आजकल आप देखते रहोगे कि बड़े बड़े शहरों में जो है आईवीएफ के बड़े बड़े केंद्र जो हैं वो खुल गए हैं।
सेकंड है सफलता की दर। देखिए, औरत किसी भी वजह से अगर प्रेग्नेंट नहीं हो पा रही हैं तो वो आईवीएफ करवा सकती हैं, इससे वो जो है वो ईजिली प्रेग्नेंट हो जाएंगी। स्पेशली अगर लेडीज़ जो है थर्टी फाइव से पहले आईवीएफ करवाती हैं तो पूरी की पूरी संभावना रहती है कि आप जो है वो प्रेग्नेंट हो गए, चाहे आपको किसी भी तरह की कोई भी बीमारी हो, कोई भी प्रॉब्लम हो, लेकिन आप जो है वो प्रेग्नेंट हो जाओगे। अगर किसी तरह का प्रॉब्लम अगर किसी जेंट्स को है जिस वजह से कि औरत जो है वो माँ नहीं बन पा रही है, तो भी आईवीएफ का यूज़ करके जो है औरत गर्भधारण कर सकती हैं। देखिए, आईवीएफ में ज़रूरी नहीं है कि माता पिता के अंडाणु और शुक्राणु का ही जो है इस्तेमाल किया जाए। आईवीएफ करने से पहले जो है माता पिता का पूरा जो है वो चेकअप किया जाता है, जिससे पता चलता है कि वो आईवीएफ के लिए रेडी है कि नहीं, मतलब अंडाणु और शुक्राणु जो है उनके उस लेवल पे आते हैं कि नहीं कि वो फर्टिलाइज हो पाए। तो जब इसकी पूरी जांच की जाती है तो देखते हैं कि अगर औरत जो है उनके अंडाणु में किसी तरह का प्रॉब्लम है या वो फर्टिलाइज नहीं हो पाएगा, तो उसमें जो है किसी और दूसरी औरत जो डोनेट करती है अपने अंडाणु को, उसका इस्तेमाल करके जो है वो गर्भधारण कर सकती हैं। या फिर अगर जो पुरुष हैं उनके अगर शुक्राणु में किसी तरह का कोई प्रॉब्लम है तो इसके लिए भी जो है किसी और पुरुष का डोनेट किया हुआ जो शुक्राणु होता है उसका इस्तेमाल करके जो है औरत गर्भधारण कर सकती हैं। तो इस तरह से आईवीएफ को जो है करा सकते हो आप। आईवीएफ के टाइम में, आईवीएफ जब होता है उस टाइम में जो है स्त्री के शरीर से जो है काफ़ी ज़्यादा अंडे को निकाला जाता है और जब उन्हें टेस्ट ट्यूब में रखते हैं तो डॉक्टर जो है उस चीज़ को अच्छे तरह से ऑब्जर्वेशन में रखते हैं और उसमें से जो सबसे स्वस्थ भ्रूण होता है उसे ही स्त्री के गर्भ में वापस डाला जाता है, जिससे कि बच्चा जो है वो पूरे तरीके से हेल्दी होगा, एकदम स्वस्थ बच्चा होगा। इस चीज़ की भी पूरी गारंटी होती है। आईवीएफ के टाइम में जो है स्त्री के शरीर में से बहुत सारे अंडे को निकाला जाता है, ताकि अगर आप जो है एक बार में अगर आप प्रेग्नेंट प्रॉपर नहीं हो पाई या कोई और प्रॉब्लम की वजह से जो है मिसकैरेज की वजह से जो है आ, किसी भी वजह से जो है आप एक बार में अगर माँ नहीं बन पाई तो आप उन अंडों का जो है दोबारा से यूज़ कर सकते हो। जो वो अंडे हैं, जो वो भ्रूण है, उनको आप कई सालों तक फ्रीजर में जो है वो रख सकते हैं। अगर कोई औरत दोबारा माँ बनना चाहती है तो उन अंडे का जो इस्तेमाल है वो दोबारा कर सकती है, मतलब उन भ्रूणों के इस्तेमाल से वो दोबारा भी जो है वो प्रेग्नेंट हो सकती हैं। और यही नहीं, अगर आप चाहो तो आपके भ्रूण को जो है आप किसी और महिला को दान दे करके आप उनकी भी मदद कर सकती हैं, पर ये प्रॉपर आपका डिसीजन होगा। तो दोस्तों, इस वीडियो में मैंने आपको बताया कि आईवीएफ बेसिकली होता क्या है और अगर आप आईवीएफ करवाते हैं तो इससे क्या फ़ायदे होंगे आपको। अगर आपने जो है प्राकृतिक तरीका करके आप थक चुके हो और आप फिर भी जो है माँ बाप नहीं बन पा रहे हैं तो आप आईवीएफ करवा सकती हैं। इसके लिए आप अपने डॉक्टर से जो है अच्छे तरीके से बात कर लीजिए। आईवीएफ करवाने के लिए जो है आपके पास बहुत सारा टाइम होना चाहिए, आपके पास बहुत सारा पेशेंस भी होना चाहिए और आपके पास पैसा भी होना चाहिए, क्योंकि आईवीएफ कराने में आपको बहुत ज़्यादा टाइम, बहुत ज़्यादा पेशेंस और बहुत ज़्यादा पैसे की भी ज़रूरत पड़ेगी। माता पिता दोनों को भावनात्मक, शारीरिक और मानसिक रूप से जो है स्वस्थ होने की बहुत ज़्यादा इस टाइम पर ज़रूरत होती है।
I hope आपके लिए वीडियो काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव होगा। अगर हाँ तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, क्योंकि आपका एक लाइक मुझे काफ़ी ज़्यादा हेल्प करता है कि आपके लिए वीडियो जो है वो इन्फॉर्मेटिव रहा होगा। और अगर आप जो है आईवीएफ का जो ये Information है आप अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर करना चाहती हैं तो प्लीज़ इस वीडियो को उनके साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। और इसी तरह के इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ जो है हमारे चैनल पर देखने के लिए प्लीज़ being mummy चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और साथ ही जो बेल आइकॉन है उसे भी हिट कीजिएगा।